घर पे आपके अकॉर्डिंग अगर खाना नहीं बनता है, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग सब्जी नहीं बनती है, ऐसी बनी है जो आपको पसंद ही नहीं है, तो क्या आप वो खाना पसंद करोगे? नहीं करोगे, और वो सब्जी क्या हो जाएगी, वेस्ट हो जाएगी। तो वैसे ही अगर मैं बिजनेस की बात करूं तो बिजनेस में अगर ऑर्गेनाइजेशन ने ऐसा प्रोडक्शन किया है, ऐसे गुड्स बनाए हैं जिसकी डिमांड ही नहीं है, तो क्या वो वेस्ट नहीं होगा? वो वेस्ट होगा। जो ऑर्गेनाइजेशन ने मेहनत की है उसको बनाने में, वो सब चीजें क्या हो जाएगी, वेस्ट हो जाएगी। तो वही हमारा आज का टॉपिक है, that is marketing management. Marketing management, what it mean? जब हम बोलते हैं बिजनेस अगर करना है तो क्या बिजनेस हम ऐसे ही कर लेंगे? हमें जो अच्छा लग रहा है क्या हम वो सेल करना स्टार्ट कर देंगे? नहीं। अगर आपको बिजनेस सक्सेस करना है, अगर आपको ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अर्न करना है, तो आपको ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स को सेटिस्फाई करना होगा, आपको उनके अकॉर्डिंग प्रोडक्शन करना होगा, उनके डिमांड के अकॉर्डिंग, उनके डिजायर्स के अकॉर्डिंग प्रोडक्शन करना होगा, तभी आप अचीव कर पाओगे अपना सक्सेस। तो वही चीज हम marketing management में देखेंगे। अगर मैं बात करूं कि अगर गर्ल्स की, अभी हम देखते हैं कुर्ती के नीचे पहले लेगिंग्स चल रही थी, लेकिन अब क्या चल रहा है, अब पैंट्स चल रही है। तो अगर अभी भी प्रोडक्शन लेगिंग्स का ही कंटिन्यू रहेगा तो उस केस में वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का क्या होगा, लॉस होगा। क्यों? क्योंकि अब गर्ल्स क्या प्रीफर कर रही है, सारी कुर्तीज के नीचे पैंट्स पहनना प्रीफर कर रही है। क्यों? क्योंकि अब जो लेगिंग्स हो गया वो तो आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है ऑलरेडी, जो है वो तो चल रही है, लेकिन अब कोई न्यू परचेस नहीं करना चाह रहा है। क्यों? क्योंकि अब उनके ट्रेंड में आ गए हैं पैंट्स। तो जो भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो पहले लेगिंग्स का प्रोडक्शन कर रहे थे, अब उनको क्या करना पड़ेगा, उनको पैंट्स का प्रोडक्शन करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अब डिमांड में क्या चल रहा है, पैंट्स चल रहा है। तो जैसे कस्टमर्स की डिजायर है, जैसे कस्टमर्स का सेटिस्फेक्शन होता है, जो ट्रेंड में चल रहा है, बिजनेस को उसके अकॉर्डिंग वर्कआउट करना पड़ेगा। अगर उन्हें क्या करना है, कस्टमर को सेटिस्फाई करके ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अचीव करना है। इसीलिए बोला जाता है the customer is the king of market. ये क्यों बोला गया है? क्योंकि अगर उनके अकॉर्डिंग हम नहीं चलेंगे तो क्या होगा, हम ही लॉस अचीव करेंगे, हमें तो प्रॉफिट होगा ही नहीं। तो वही चीज है, the consumer are the king of the market. अब यहाँ पे एक डेफिनेशन दी गई है, that is according to Stanton, marketing is a total system of business activities which are designed to plan a product, to determine its price and distribute goods which can satisfy want of consumers.
इसके अंदर सबसे पहले हमें प्लान करना पड़ेगा product को, then उसकी price क्या है वो डिटरमाइन करनी होगी। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट ऐसे गुड्स करना है जो कंज्यूमर्स को सेटिस्फाई करें and reach the target as well as objective of organisation. जो हमारे ऑब्जेक्ट है ऑर्गेनाइजेशन का, हम उसको अचीव करें। मुझे पता है मुझे ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अर्न करना है तो मैं कैसे करूंगी, तो वही चीज है कि अगर हम इस तरीके से करेंगे, कस्टमर्स के सेटिस्फेक्शन के अकॉर्डिंग करेंगे, तो हम हमारा टारगेट और ऑब्जेक्टिव दोनों फुलफिल कर सकते हैं, राइट। तो ये था हमारा marketing management. अब इसके अकॉर्डिंग एक पूरा डायग्राम दिया गया है आपको, जो कि अपने marketing process के अकॉर्डिंग दिया गया है, जिसमें आपको सब चीजें एक्सप्लेन की गई है बहुत इजीली। सो हम देख लेते हैं ये वन शॉट में। That is, सबसे पहले इसमें क्या होता है, मार्केट फॉरकास्ट। मार्केट फॉरकास्ट मतलब what do consumers require. जो मैंने अभी बताया, आपका मार्केट ऐसे नहीं चलेगा, बिजनेस ऐसे नहीं चलेगा, जो कंज्यूमर्स को पसंद है, जो कंज्यूमर्स डिमांड कर रहे हैं, जो मैंने कहा पैंट्स अभी डिमांड में चल रहा है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले कोई बिजनेसमैन क्या सोचेगा, सबसे पहले फॉरकास्ट करेगा कि कंज्यूमर को क्या चाहिए, तो कंज्यूमर्स के अकॉर्डिंग वो यहाँ पे देखेगा कि उनकी डिमांड में क्या है। Then consumer के अकॉर्डिंग देखने के बाद वो क्या करेगा, यहाँ से जाके developing exchange, developing exchange means उसका प्रोडक्शन करना, उसका सेटअप करना कि अगर मुझे प्रोडक्शन करना है, अगर मुझे पैंट्स प्रोडक्शन करना है तो मुझे उसके लिए क्या क्या चाहिए। तो पूरा एक सेटअप बिल्डअप कर लेगा कि मुझे यहाँ पे क्या क्या डिपार्टमेंट्स चाहिएंगे, क्या क्या मुझे यहाँ पे फंक्शंस चाहिएंगे, वो सारा एक तरीके से सेटअप यहाँ पे क्रिएट करने को बोला जाएगा डेवलपिंग एक्सचेंज। ये डेवलपिंग एक्सचेंज में आपके डिस्ट्रीब्यूटर्स भी इन्वॉल्व होंगे कि हमें किस चैनल के थ्रू ये क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, एंड इस तरीके से कम्युनिकेशन सिस्टम आपका जनरेट होगा। एंड then जब आपने ये पूरा सेटअप कर लिया है, उसके बाद आप क्या करोगे, प्रोड्यूसर तक पहुंचोगे कि आपके डिपार्टमेंट एक प्रोड्यूसर डिपार्टमेंट है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, जहां आप सप्लाई करोगे अपने रॉ मटेरियल्स को, सर्विसेज को प्रोड्यूसर तक दोगे कि ये आपको प्रोडक्शन इन चीजों का करना है। इससे आपका पब्लिक रिलेशंस क्रिएट होगा। पब्लिक रिलेशंस मतलब कि जो भी आपके एम्प्लॉइज है, प्रोड्यूसर्स है, सप्लायर्स है, जिसके साथ आप क्या करोगे, कॉन्टेक्ट में रहोगे, इंटरेक्ट करोगे, that is public relations. इस तरीके से आपने क्या किया, प्रोड्यूसर तक आपके रॉ मटेरियल्स पहुंचा दिए। And then what producer will do, it will generate the goods and services. ये गुड्स एंड सर्विसेज जनरेट करेगा और जिससे कि क्या होगा, कस्टमर सेटिस्फेक्शन क्रिएट होगा। लेकिन अब कस्टमर सेटिस्फेक्शन के पहले आपको ये चारों चीजें करनी होगी, that is marketing mix. Marketing mix मतलब ये आपको अगर आपका बिजनेस सक्सेस करना है तो उसमें ये चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे हम बोलते हैं फोर पीस, जो कि हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में। फोर पीस होता है कि product, सबसे पहले आपको product बनाना है अकॉर्डिंग टू कस्टमर्स, उसमें क्या क्या चीजें होनी चाहिए, ब्रांडिंग, लेबलिंग, ये सब चीजें हम आगे देखेंगे। price आपको कस्टमर के अकॉर्डिंग रीजनेबल price रखना होगा जो कि अफोर्डेबल हो। Then place distribution आपको क्या रखना चाहिए, कौन से चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आपको रखने चाहिए। And then last is promotion techniques आपको क्या क्या रखनी चाहिए। तो ये चार टाइप के क्या है, ये फोर पीज है जो क्या होगा, ये अगर आप अच्छे से क्रिएट कर लोगे तो उस केस में आप कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकते हो। तो what is this, ये हमने पूरा एक डायग्राम देखा जिससे कि क्या होगा, आपका एक पूरा मार्केट प्रोसेस क्लियर हुआ है। आपका एक शॉर्ट में हम मैंने ये आपको क्लियर करवा दिया। That is सबसे पहले फॉरकास्ट होगा, उसके बाद आप कस्टमर के अकॉर्डिंग सोचोगे क्या बनाना है, डेवलपिंग एक्सचेंज मैन्युफैक्चरिंग पूरा आप सेटअप क्रिएट करोगे, किसके थ्रू, डिस्ट्रीब्यूटर्स, क्या क्या चैनल्स हमने रखना है, कम्युनिकेशन सिस्टम क्रिएट होगा। उसके बाद आपने देखा प्रोड्यूसर जो हमारा डिपार्टमेंट है उसमें आपने रॉ मटेरियल सप्लाई किए, सर्विसेज सप्लाई किया, जिससे आपके पब्लिक रिलेशंस क्रिएट होंगे। ये प्रोड्यूसर क्या करेगा, गुड्स एंड सर्विसेज क्रिएट करेगा और उसके बाद ये marketing mix आपको फॉलो करना पड़ेगा, that is product, price, place and promotion. ये चारों मिक्स आप सोच लोगे, उसके बाद आप कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकते हैं। क्लियर है? Okay, now next is functions of marketing process. Now what is that? First one, market research. वही कि आपको सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि मार्केट में डिमांड कौन सी चीज की चल रही है, लेगिंग्स की नहीं पैंट्स की चल रही है। तो उसके अकॉर्डिंग मैं क्या करूंगी, मार्केट रिसर्च के अकॉर्डिंग मैं क्या करूंगी, यहाँ पे मेरा प्रोडक्शन स्टार्ट करूंगी। तो सबसे पहले रिसर्च किया। कलेक्शन ऑफ प्रोडक्ट्स, अब अगर मुझे पैंट्स बनानी है तो मुझे उसके लिए बहुत सारे मटेरियल्स चाहिएंगे, अलग अलग प्रोडक्ट्स चाहिएंगे, कोई मुझे कहीं मिलेगा, कहीं मुझे कोई दूसरे शॉप्स पे मिलेगा, तो ये सब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ये सब चीजें कलेक्ट करनी पड़ेगी। पैकिंग का मटेरियल मुझे कहीं और मिलेगा, उसका जो रॉ मटेरियल है जिससे मैं क्रिएट करूंगी वो मुझे कहीं और मिलेगा, राइट। उसके लिए मुझे बटन्स चाहिए, चेन चाहिए, जिप्स चाहिए, तो सब जगह मुझे अलग अलग मटेरियल्स मुझे सारे कलेक्ट करने पड़ेंगे जो कि अलग अलग एरियाज में स्कैटर्ड किए हुए हैं। तो उसके बाद मैं कलेक्शन करूंगी। Transport transformation of raw materials into consumable product. जब मेरे पास सब चीजें आ गई, मैंने product कलेक्ट कर लिया, तो उसके बाद मैं क्या करूंगी, इसको मैं कंज्यूमेबल product में क्रिएट करूंगी कि ताकि मैं ये क्या कर सकूं, उसको सेल कर सकूं। इसके अकॉर्डिंग मैं कंज्यूमेबल product में इसको क्रिएट कर दूंगी। Then next is standardization and gradation. Standardization means जब बोलते हैं कि जो भी मैंने product क्रिएट किया है वो सेम शेप का होना चाहिए, सेम साइज का होना चाहिए, उसे बोला जाता है स्टैंडर्डाइजेशन। कोई मैं बोलूंगी कुछ अप है कुछ डाउन है तो ऐसे नहीं होना चाहिए, इक्वल साइज के नहीं अनइक्वल है तो वैसा नहीं होना चाहिए, सबकी साइज स्टैंडर्ड होनी चाहिए, that is standardization. And gradation मतलब जब हम बोलते हैं कि एक ही product को मैंने तीन चार क्वालिटी में डिवाइड कर दिया, क्योंकि हो सकता है सब लोग हाई रेट पे अफोर्डेबल नहीं कर पाए। जैसे हम बोलते हैं राइस, राइस का हम बोलते हैं तीन चार क्वालिटी होती है, तो कोई क्या होता है हायर ग्रेड में प्रीफर करता है, कोई थोड़ा लो वाले में प्रीफर करता है। क्यों? क्योंकि सब लोग हाई रेट में प्रीफर नहीं कर सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते। इसीलिए हम भी कभी जाते तो हम बोलते हैं अच्छी क्वालिटी का दिखाना, नहीं इससे थोड़ा कम भी चलेगा, बोलते हैं ना, तो ये क्यों होता है कि ताकि सारे कस्टमर्स को क्या हुए वो चीज मिले, वो आइटम, वो product वो यूज कर सके, इसीलिए उनके अलग अलग क्वालिटीज बनाई जाती है, उसी को बोला जाता है gradation. Next next is labelling of product. Labelling means जब हम बोलते हैं कोई भी product क्रिएट होता है तो उस पर लेबल लगता है। क्या उसमें एक तो होता है ब्रांड, ब्रांड मतलब जिससे हम बोलते हैं आइडेंटिफाई होता है कि ये product इस ब्रांड का है। हम बोलते हैं कि अगर हमें केचअप चाहिए मैगी का तो वो ब्रांड से बिकता है ना, ब्रांड से हम बोलते हैं हाँ मैगी का केचअप ही चाहिए मुझे, अमूल की चीज ही चाहिए मुझे, तो ये क्या है, ये ब्रांड हो गया जिससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं product को। जब लेबलिंग होती है तो उसमें क्या होता है, उसमें सब इंग्रेडिएंट्स लिखे रहते हैं, उसमें डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग रहती है, एक्सपायरी डेट रहती है, how to use, ये सब चीजें होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हम कभी भी कोई भी शॉप पे जाएं तो हमें ये चीज जरूर देखना चाहिए कि उसका डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग क्या है एंड डेट ऑफ एक्सपायरी क्या है, that is very important. Clear? Then price determination. अब लेबलिंग के बाद price डिटरमाइन करना तो बहुत जरूरी है, राइट right? वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है बिजनेस वालों के लिए। तो price इस तरीके से रखे कि रीजनेबल price हो, ज्यादा हाई भी नहीं हो और ज्यादा लो भी नहीं हो कि हम हमारा प्रॉफिट भी अचीव नहीं कर सके, that is price determination. Then packing the product. अब पैकिंग हम बोलते हैं कि इतना अट्रैक्टिव होना चाहिए कि कस्टमर्स को नहीं लेना तो भी बोले। ऐसे हमारे साथ बहुत बार होता है, हम कोई शॉप्स पे जाते हैं, हम देखते हैं यार चॉकलेट्स की रैपिंग इतनी सुंदर है तो क्या है मैं यार एक ले ही लेती हूँ। ऐसे होता है, ये सबके साथ होता होगा, जरूरी नहीं है चॉकलेट्स में। कभी हम देखते हैं कि बेकरी शॉप्स पे हमें दिखते हैं अलग अलग आइटम्स दिखते हैं जिसमें हम देखिए पैकिंग इतनी अच्छी रहती है कि हमारा मन हो जाता है लेने का। तो ये बहुत ज्यादा मैटर कर रहा है कि how you pack the goods, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Then storage of products. Storage जब पैक कर दिया अब उसके बाद स्टोर तो करना पड़ेगा। कब गुड्स की डिमांड ज्यादा हो जाए तो मेरे पास स्टोरेज तो होना चाहिए ना गुड्स का, तो इसीलिए स्टोरेज करना बहुत जरूरी है कि जब गुड्स का डिमांड हो रहा है उस टाइम पे मेरे पास इतना स्टोर होना चाहिए कि मैं उसे सेल कर सकूं। ऐसे नहीं कि मेरे पास नहीं है तो इस केस में मेरा लॉस है, तो इसलिए हम स्टोरेज हमेशा एक प्रोविजन स्टॉक का रखेंगे हमारे पास। ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज, अब गुड्स को अगर डिलीवर करना है तो मेरे पास ऑलरेडी एक होना चाहिए कि मैंने क्या ट्रांसपोर्टेशन के लिए कौन सी सर्विस रखी है मैंने। अगर रोड के थ्रू भेजना है तो कौन से रोड के थ्रू मैं कौन सा ट्रांसपोर्टेशन यूज करूंगी, रेलवेज के थ्रू मुझे कैसे करना है, तो ये सारा एक प्रोसेस हमें पहले से ध्यान में रखना पड़ता है। That is transportation services, how to deliver the goods to the customers. Take insurance of the product. अब इंश्योरेंस एक रिस्क है कि हम हमने अगर गुड्स को स्टोर करके रखा है उस केस में भी रिस्क है, अगर मैं गुड्स को ट्रांसपोर्ट कर रही हूँ उस केस में भी रिस्क है कि यार अगर मैं इतने गुड्स ट्रांसपोर्ट कर रही हूँ और अगर बीच में कोई गुड्स डैमेज हो गया या कुछ हो गया तो उस केस में वो लॉस कौन बेयर करेगा, कस्टमर तो करने वाला नहीं, वो तो मुझे ही करना पड़ेगा। इसलिए मैं इन सब चीजों का इंश्योरेंस करके रखूंगी कि ताकि मुझे लॉस बेयर नहीं करना पड़े।
फाइनेंशियल अरेंजमेंट्स, जो भी चीजें हमने अभी देखी, क्या वो विदाउट फाइनेंस हो सकता है? नहीं हो सकता। तो मुझे कितना कैपिटल इसमें रिक्वायर्ड है, मुझे कितना वर्किंग कैपिटल चाहिएगा ये सब चीजें करने में, तो that is financial arrangements. Advertisement जो कि बहुत जरूरी है। advertisement हम क्यों करते हैं कि लोगों तक ये चीज पहुंचे। अगर मैंने क्यों कोई नया product स्टार्ट किया तो लोग अवेयर कैसे होंगे उसके लिए? जब मैं उसको एडवर्टाइज करूंगी लोगों को पता तो चलना चाहिए, नहीं तो मैं डिमांड कैसे होगी मेरे product का। So that is also very important. Sales and distribution system. अब डिस्ट्रीब्यूशन that is कि चैनल्स हमें कितने रखने हैं, हमें रिटेलर के थ्रू सेल करना है, होलसेलर के थ्रू करना है, या कौन सा हमें डिस्ट्रीब्यूशन चैनल यहाँ पे जो हमारे सेटिस्फेक्शन कर सके कस्टमर्स को, ज्यादा से ज्यादा हम क्वांटिटी ऑफ गुड्स सोल्ड कर सके, वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हमें यहाँ पे अरेंज करना पड़ेगा। Then selling, ये सब चीजें होने के बाद हम क्या करेंगे, एक्सचेंज ऑफ गुड्स करेंगे and will receive the money. And after sale services, जब हम देखते हैं बहुत सारी चीजों में, इलेक्ट्रॉनिक्स में ज्यादातर हमें क्या मिलता है, after sale services, two years की वारंटी है, है ना। कुछ भी अगर हो जाता है गुड्स को तो क्या होता है उस केस में आपको वारंटी के साथ सर्विसेज दी जाती है। So what is this all about? This all about is the functions of marketing process. I think clear है ये सबको, right? Now next topic that is difference between marketing and selling. अब marketing और सेलिंग क्या एक ही चीज होती है? सबको ऐसे लगता है हाँ selling and marketing are both the terms are same, लेकिन ये अलग होता है। देखो सेलिंग मतलब क्या होता है कि सिर्फ सेल करना है, बिजनेस को ये मतलब ही नहीं है कि कस्टमर सेटिस्फाइड है या नहीं, उसे बस सेल करना है, प्रॉफिट अर्न करना है। सेकेंड टाइम कस्टमर आए या नहीं है वो भी उसको पता नहीं है, उससे भी उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बस उसको ज्यादा से ज्यादा सेल करने में ही ले जा तू, और उसको कोई मतलब ही नहीं है। That is selling, कैसे भी सेल करो। लेकिन marketing में क्या है, जो भी हमने देखा कि marketing चाहता है कि प्रॉफिट तो मैं अर्न करूं लेकिन विद कस्टमर सेटिस्फेक्शन। तो ये दोनों में डिफरेंस है। सेलिंग में प्रॉफिट अचीव करेगा वो, लेकिन सिर्फ उसको प्रॉफिट से मतलब है, सिर्फ सेल से मतलब है। लेकिन marketing रिसर्च के अंदर ऐसा नहीं है। marketing के अंदर हम बोलेंगे विद कस्टमर सेटिस्फेक्शन वो चाहता है कि मैं प्रॉफिट अर्न करूं। So once we read out this differences, सबसे पहले that is meaning जो मैंने आपको बताया, ये कस्टमर सेटिस्फेक्शन करेगा और ये सिर्फ एक्सचेंज ऑफ गुड्स करेगा। स्कोप इसके अंदर वाइड है, जो कि अभी हमने देखा, पूरी हमने यहाँ पे प्रोसेस देखी कि बहुत वाइड है इसके अंदर और इसके अंदर लिमिटेड है। ऑब्जेक्टिव इसका क्या है कि कस्टमर सेटिस्फेक्शन करके इसको प्रॉफिट अर्न करना है, लेकिन इसको सिर्फ प्रॉफिट अर्न करना है by selling the products. Parties इसके अंदर सप्लायर्स, मिडिलमैन एंड कंज्यूमर्स इसके अंदर रहेंगे, जो हम आगे देखेंगे क्या क्या चैनल्स इसके अंदर है।
लेकिन इसके अंदर सिर्फ बायर्स एंड सेलर है, क्यों? क्योंकि इसके सिर्फ सेल करना है, that is buyer and sellers are only included. Beginning and end अभी हमने देखा कि इसमें पूरी प्रोसेस मार्केट रिसर्च से स्टार्ट होगी और सेल सर्विसेज तक खत्म होगी, बट इसके अंदर सिर्फ प्रोडक्शन के बाद सेल कर दो, that's it. Need for capital, इसके अंदर तो कैपिटल चाहिए यूज, हमें अभी देखा स्टोर के लिए, ग्रेडिंग के लिए, पैकिंग के लिए, लेबलिंग के लिए, इंश्योरेंस के लिए, सबके लिए चाहिएगा, बट यहाँ पे इतनी रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। डायरेक्शन ऑफ एफर्ट्स, इसके अंदर क्या है कि कस्टमर के अकॉर्डिंग करना है तो एफर्ट्स लगेंगे, लेकिन इसके अंदर क्या है, efforts toward preparing consumer to accept the existing product. जो हमारे पास product है हम चाहते हैं हम वही एफर्ट्स डालेंगे, कस्टमर यही परचेज करे। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आया? ये कस्टमर के अकॉर्डिंग करेगा और ये क्या बोल रहा है कि जो कस्टमर हमारे पास है हम उसके अकॉर्डिंग क्या करेंगे, हम बोलेंगे आप ये लो, हम इसमें एफर्ट्स डालेंगे। क्लियर? तो ये दोनों में डिफरेंसेस थे। Then next is ideologies of marketing management. Ideologies हम बोलते हैं, देखो हर बिजनेस का अलग अलग व्यू होता है, अलग अलग कॉन्सेप्ट होता है। प्रॉफिट सबको अचीव करना है, बट व्यू क्या है, किस तरीके से अचीव करें, सारे बिजनेस के अलग अलग कॉन्सेप्ट्स होंगे। तो वही चीज हम देख रहे हैं क्या क्या कॉन्सेप्ट्स हो सकते हैं, क्या क्या आइडियोलॉजीज हो सकती है। First one is production concept. Production concept में क्या होगा, जब हम बोलेंगे कोई बिजनेस है जो सिर्फ क्या सोचता है कि उसका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो क्या हो, वो मिनिमम हो, उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो जितना हो सके वो सोचेगा कि कम से कम हो, क्योंकि कम होगा तो उससे price क्या होगी, कम होगी। That is production cost. वो क्वालिटी पे ध्यान नहीं देगा, क्योंकि दिखती सी बात है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आप कम रखोगे तो क्या होगा उसमें, आप सोचोगे रॉ मटेरियल्स मुझे कम रेट में मिले तो वो आपको ज्यादा चीप रेट में कब मिलेंगे जब उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। So that is production concept. इस तरीके से कोई कोई बिजनेस वाले सोचते हैं। Next product concept. Product concept में ये बोलेगा कि मुझे मेरा जो product है वो एक नंबर चाहिए, है ना। मतलब इसके अंदर वो क्या देख रहा है, वो बोलता है कि मेरे product की क्वालिटी क्या होनी चाहिए, बेस्ट होनी चाहिए, भले से इसकी रेट जितनी भी हो मुझे चलेगा, लेकिन मुझे ऐसा है कि मेरी क्वालिटी बेस्ट होगी तो कस्टमर्स मेरे पास वापस आएंगे, जो अफोर्डेबल कर सकते हैं वो तो आएंगे। तो इस तरीके से ये किस पे ध्यान देगा, ये क्वालिटी पे ध्यान देगा, और क्वालिटी पे ध्यान देगा तो थोड़ी सी price रहेगी इसकी हाई। तो कोई कोई बिजनेस वाले इस कॉन्सेप्ट पे चलेंगे। Then selling concept. Selling concept जो मैंने यहाँ बोला, इसका मोटिव क्या है, सिर्फ सेल करो, मुझे तो कैसे तैसे बस सेल करना है। अब वो कस्टमर सेटिस्फाई हो नहीं हो उसका मैटर नहीं है, मुझे तो बस सेल करना है, that concept. Clear? Next marketing concept, जो अभी हमने इतना पढ़ा, that is marketing concept. मुझे प्रॉफिट अचीव करना है, लेकिन कैसे करूंगी, कस्टमर को सेटिस्फाई करके, पैंट्स का प्रोडक्शन करके, उनके सेटिस्फाई तक मुझे पहुंचना पड़ेगा, उनके डिमांड के अकॉर्डिंग वर्क करना पड़ेगा, that is marketing concept. And last is social concept. Social concept में ये ये तो सोचेगा कस्टमर के अकॉर्डिंग करूं, बट ये क्या ऐसी चीजों का भी प्रोडक्शन देखेगा कि इन्वायरमेंट हार्म नहीं हो। जब हमने देखा था अभी कि प्लास्टिक बैग्स बैन हो गए थे बीच में, तो बहुत ज्यादा हो गया था कि कभी हम कहीं जाते थे तो हमें प्लास्टिक बैग्स देते ही नहीं थे, क्यों? वो सही भी है, वो क्योंकि हमारे इन्वायरमेंट को हार्म करेगा। तो जब ये कॉन्सेप्ट चलता है सोशल कॉन्सेप्ट, तो उस केस में इन्वायरमेंट को देखा जाता है कि वो किसी तरीके से हार्म ना हो, that is social concept. तो ये पांच तरीके के कॉन्सेप्ट्स हैं जो बिजनेस अपने अकॉर्डिंग यूज करते हैं। The five concept: production, product, selling, marketing and social concept. Okay, so hopefully आप सबको ये सब चीजें समझ में आई हो। So will done this, complete this with this video. अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ये बताऊंगी कि marketing mix का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर करूंगी। तो आज के लिए हम ये फिनिश करते हैं video, and please like and subscribe it. Okay, thank you.